Hello guys, welcome back to another video. मेरा नाम है ऋषभ। आज हम बात करेंगे Best Gym Equipment brands जो कि इन समय इंडिया के अंदर अवेलेबल हैं, और अगर आपको भी अपना जिम बनाना है तो आप इन ब्रांड्स की तरफ अपना रुख कर सकते हो। अब जो भी जिम ओनर है उसे पता है कि सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट उसकी जिम बनाने में इक्विपमेंट्स के ऊपर ही आएगी। अगर किसी को 15 लाख रुपए का जिम बनाना है तो 12 लाख रुपए के उसके इक्विपमेंट्स ही आएंगे। इसी वजह से काफ़ी क्रिटिकल रहता है कि आप एक अच्छा जिम मैन्युफैक्चरर को पिक करो। अब मार्केट के अंदर बतेरों हैं जिम मैन्युफैक्चरर, हर कोई अलग-अलग प्राइस सेगमेंट के ऊपर अपना प्रोडक्ट्स ऑफर कर रहा है कि हमारा, अ, gym setup 5 लाख रुपए का बन जाएगा, कोई कह रहा है 50 लाख का बना के दे देंगे। तो डिपेंड्स अपॉन you कि आपको कितना बड़ा जिम बनाना है या फिर आपकी स्पेस कितनी है, उस हिसाब से आप इक्विपमेंट ब्रांड मैन्युफैक्चर को, अ, पिक करते हो। अब आप लोग जानते हो कि मेरा खुद का भी जिम है। ये मैंने जिम 2 लाख रुपए के अंदर बनाया है, बट मैंने सारे इक्विपमेंट्स एक ही मैन्युफैक्चर से बाय नहीं करे हैं, मैंने अलग-अलग मैन्युफैक्चर से बाय करे हैं, जहाँ पे मुझे प्राइस और क्वालिटी अच्छी मिल रही थी, मैंने वहाँ से वो प्रोडक्ट बाय कर लिया। बट नॉर्मली क्या होता है कि जो लोग जिम बना रहे होते हैं वो एक ही मैन्युफैक्चर से अपने सारे जिम इक्विपमेंट्स बाय करते हैं। कार्डियो सेक्शन हो गया, स्ट्रेंथ सेक्शन हो गया, या फिर फ्री वेट सेक्शन हो गया, हर, अ, हर इक्विपमेंट वो एक ही मैन्युफैक्चर से बाय करते हैं, जो कि लास्ट में जाके आपको काफ़ी कॉस्ट इफेक्टिव भी पड़ता है। तो यही करना भी चाहिए आपको। बट किस जिम मैन्युफैक्चरर के ऊपर आप अपना पूरा ट्रस्ट कर पाओगे और अपने पैसे दे पाओगे कि हाँ मैं इसी, अ, ब्रांड से अपना सारे इक्विपमेंट्स बाय करूँगा, वही हम आपको इस वीडियो के अंदर बताएंगे। इस वीडियो के लिए मैंने 4 कैटेगरीज के अंदर सारे ब्रांड्स को कैटेगराइज कर लिया है, जो कि मेजरली, अ, सारे ब्रांड्स इन्हीं 4 कैटेगरीज के अंदर फिट हो जाएंगे। और मैं आपको बताऊंगा कि डिपेंडिंग अपॉन योर बजट और क्या आपकी प्रेफरेंस है, कौन सा ब्रांड आपके लिए बेटर रहेगा। So let's start. So guys, जो पहली कैटेगरी हमारी है वो है यूएस बेस्ड ब्रांड्स की। ये सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव इक्विपमेंट्स होते हैं और साथ ही में काफ़ी लग्जरियस इक्विपमेंट्स के अंदर भी आते हैं। तो जिन लोगों के पास काफ़ी अच्छा बजट रहता है, उनको 2 करोड़ रुपए की जिम बनानी है, 5 करोड़ की बनानी है, वो इन्हीं ब्रांड से अपने इक्विपमेंट्स बाय करते हैं। इसके अंदर ब्रांड्स आते हैं लाइफ फिटनेस, प्रोक्योर, स्टार ट्रैक, साइबैक्स और लास्ट में टेक्नो जिम। अब आपने बड़े, अ, कॉमर्शियल फैसिलिटीज़ देखी होगी या फिर 5 स्टार होटल्स देखे होंगे, रिजॉर्ट्स देखे होंगे, वहाँ पे इन्हीं इक्विपमेंट्स की treadmills रखी रहती हैं। लाइफ फिटनेस काफ़ी एक कॉमन एग्जांपल है, इसकी treadmills आपने कभी ना कभी देखी होंगी। ये treadmills की रेंज शुरू होती है 5 लाख रुपए से लेके 15 लाख रुपए तक। तो ये इतनी ज़्यादा एक्सपेंसिव रहती हैं। और क्यों रहती हैं? बिकॉज इसकी क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी मिलती है। ये जो कंपनीज़ हैं ये अपनी आर एंड डी टीम के ऊपर काफ़ी इन्वेस्ट करती हैं और अगर कोई एक अच्छा इक्विपमेंट बन रहा है ना तो वो मेजरली इन्हीं ब्रांड्स के तरफ से आता है पहले। और ऐसा नहीं है कि, अ, इनकी treadmills कभी भी मेंटेनेंस नहीं मांगती, इनके ऊपर भी आपको मेंटेनेंस करना पड़ता है और इनकी मेंटेनेंस कॉस्ट भी काफ़ी हाई रहती है। अगर मैं आप लोगों को एग्जांपल दूं, इन कैटेगरी के इक्विपमेंट्स को आप कंपेयर कर सकते हो कार के ब्रांड से तो आप कंपेयर कर सकते हो BMW से या फिर मर्सिडीज से। ये इतने ज़्यादा क्वालिटी रिच रहते हैं। तो जिनके पास भी काफ़ी बजट है और उन्हें एक लग्जरी gym setup करना है तो वो इन ब्रांड से बाय करते हैं और इनसे इंपोर्ट करवाते हैं इक्विपमेंट्स को। दूसरी कैटेगरी के भी जो जिम ब्रांड्स हैं वो भी यूएस ब्रांड्स से सब भरे हुए हैं। इसके अंदर ब्रांड्स आते हैं जो कि पॉपुलर हैं, वो है हैमर स्ट्रेंथ, दूसरा body solid, Hoist, stair master, spirit, Nautilus. ये भी सारे यूएस बेस्ड ब्रांड्स हैं और इनकी क्वालिटी भी काफ़ी रिच रहती है। अब जिसका जिम का बजट ऐसा है कि उसे 50 लाख रुपए से लेकर 80 लाख रुपए तक स्पेंड करने हैं, वो इन ब्रांड से अपने इक्विपमेंट्स बाय करता है। और इंडिया के अंदर ऐसा चलन है कि अगर यूएस से कोई इक्विपमेंट्स आ रहे हैं तो वो ज़्यादा क्वालिटी रिच रहेंगे और इंडिया के अंदर जो अवेलेबल हैं, मेड इन इंडिया हैं, वो थोड़े कम क्वालिटी के अंदर रहेंगे। I don't know why, but ऐसा माइंडसेट है काफ़ी लोगों का। और जो जिम कस्टमर्स होते हैं उनका भी ये माइंडसेट रहता है कि हमें उस जिम के अंदर जाके ट्रेनिंग करनी है जहाँ पे इम्पोर्टेड इक्विपमेंट्स लगे हों। तो ये इक्विपमेंट्स भी काफ़ी क्वालिटी रिच रहते हैं। आप इसे हेड टू हेड कंपेयर भी कर सकते हो कैटेगरी वन के साथ, ये उतने ही क्वालिटी में अच्छे रहते हैं, बट प्राइस के अंदर ये उनसे कम होते हैं। तो जिनका बजट करोड़ रुपए से नीचे का है तो वो इन ब्रांड से बाय करते हैं। हैमर स्ट्रेंथ काफ़ी पॉपुलर है, आपने इंस्टाग्राम रील्स के अंदर देखा होगा इंडियन यूज़र्स को हैमर स्ट्रेंथ के इक्विपमेंट यूज़ करते हुए, तो ये वही ब्रांड है। तो अगर मैं इसको कार कंपनी से कंपेयर करूं तो आप समझ सकते हो स्कोडा या फोक्सवैगन, ये उस लेवल के इक्विपमेंट्स है। तीसरी कैटेगरी के जो जिम ब्रांड्स हैं उसके अंदर आपके इंडियन ब्रांड्स भी आना स्टार्ट हो जाते हैं। तो आपने जितने भी बड़े इंडियन ब्रांड्स का नाम सुना होगा, अगर आपने जिम विजिट किए हैं तो वहाँ पे आपने फिट लाइन के इक्विपमेंट्स देखे होंगे, बॉडी सॉलिड के देखे होंगे, बीइंग स्ट्रॉन्ग के देखे होंगे, ज़राई फिटनेस के, आपके प्रोजो फिट के, bullrock fitness के, एस एफ एल टेक के जिसकी ये रैक रखी हुई है, ये सारे ब्रांड्स आपके थर्ड कैटेगरी के अंदर आ जाते हैं। तो जिसको भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी चाहिए बट प्राइस वो इतना पे नहीं कर सकता जो कि यूएस बेस्ड ब्रांड्स के ऊपर पे करना पड़ता है, तो वहाँ पे आपको इंपोर्ट ड्यूटी भी देनी पड़ती है और वो ज़्यादा एक्सपेंसिव रहते हैं because उनकी कॉस्ट डॉलर्स के अंदर आती है। तो यहाँ पे जिसको अच्छी क्वालिटी चाहिए वो इंडिया बेस्ड जिम ब्रांड्स के ऊपर इन्वेस्ट करता है। अब ये सारे जो ब्रांड्स होते हैं इनकी सारी treadmills, साइकिल्स या वर्क स्टेशन, ऐसा नहीं है ये सब के सब इंडिया में ही मैन्युफैक्चर कर रहे हैं because ये इंडिया में ऑपरेशनल है। ये सारे ब्रांड्स क्या करते हैं, ये OEM से जाके अपना सारा माल उठाते हैं। OEMs क्या है? ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर। चाइना के अंदर, ताइवान के अंदर, जापान के अंदर बहुत बड़ी बड़ी जिम फैक्ट्रीज हैं जहाँ पे असेंबली लाइन लगी हुई है किलोमीटर के हिसाब से, और वो धड़ाधड़ धड़ाधड़ जिम इक्विपमेंट्स को मैन्युफैक्चर कर रहे हैं और वर्ल्ड वाइड बेच रहे हैं अपना। तो यहाँ से क्या होता है, ब्रांड जाते हैं चाइना में, दस फैक्ट्रीज को विजिट करते हैं, वहाँ पे जाके जिसकी क्वालिटी और जिसका प्राइस उन्हें काफ़ी अच्छा लगता है वहाँ पे अपने इक्विपमेंट्स बुक कर लेते हैं और इंडिया में मंगा लेते हैं। वो लोग क्या करते हैं, इन ब्रांड्स का लोगो लगा के अपने इंडिया में भेज देते हैं और इनका काम क्या रहता है, मार्केटिंग करना और सेल्स करना इंडिया के अंदर। अब जो ब्रांड जितनी अच्छी मार्केटिंग कर लेगा उस ब्रांड का प्रोडक्ट उतना ज़्यादा बिकेगा। इसी वजह से आपने देखा होगा फिट लाइन के जो प्रोडक्ट्स हो गए या अल्टीमेट जिम सॉल्यूशन एक यूट्यूब चैनल है उस ब्रांड के जो इक्विपमेंट्स हो गए, या फिर ज़राई फिटनेस की जो treadmills आप देखोगे सबके डिज़ाइंस आपको सिमिलर देखने को मिलेंगे। bullrock fitness ने भी अपने तीन नई treadmills लॉन्च करी हैं, उसका डिज़ाइन भी मिलता है फिट लाइन के प्रोडक्ट से। तो ये क्या कर रहे हैं ना, ये खुद ट्रेडमिल को मैन्युफैक्चर नहीं कर रहे हैं, ये ओ ई एम्स के पास जाते हैं, वहाँ पे डिज़ाइन पसंद करते हैं और इंडिया में मंगा लेते हैं। अब ऐसा भी हो सकता है कि इन सारे जिम ब्रांड्स का जो ओ ई एम हो वो सेम ही हो और इसी वजह से सेम डिज़ाइन वहाँ से आ रहा है। आपने अमेज़न पे देखा होगा फ्लेक्स नेस्ट का जो एडजस्टेबल डंबल है वही सेम डंबल क्यूब क्लब भी बेच रहा है, कल्ट स्पोर्ट भी बेच रहा है और तीसरा ब्रांड भी बेच रहा है। अब मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूँ कि ये प्रोडक्ट चाइना से आ रहे हैं, जापान से आ रहे हैं तो बहुत ही बेकार क्वालिटी होगी, थर्ड क्लास क्वालिटी होगी, ऐसा नहीं है। इंडियन ब्रांड्स को ये मालूम है कि चाइना के पास वो टेक्नोलॉजी है, उनके पास वो इंफ्रास्ट्रक्चर है, मैन पावर है कि वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के इक्विपमेंट्स प्रोड्यूस कर सकते हैं एट अ लोअर कॉस्ट। तो यूएस बेस्ड ब्रांड्स काफ़ी हाई कॉस्ट पे वो क्वालिटी प्रोवाइड करेंगे, तो चाइना के अंदर आपको वही quality at at a low price पे मिल जाएगी। इसलिए इंडियन ब्रांड्स ना वहीं से अपनी treadmills मंगाते हैं और इंडिया के अंदर अपना थप्पा लगा के बेच देते हैं। बट सच्ची में जो थर्ड कैटेगरी के जिम इक्विपमेंट्स हैं ना वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के रहते हैं, अच्छे प्राइस पे आपको मिलते हैं और सब कुछ आपको इंडिया के अंदर ही अवेलेबल हो जाता है, तो उससे बेटर कुछ नहीं हो सकता। अब आते हैं अपनी फोर्थ कैटेगरी के इक्विपमेंट्स के ऊपर, जो कि आपको इंडियन मैन्युफैक्चरर्स ही सारे मिलेंगे। ये कहीं से भी इंपोर्ट नहीं करते हैं, चाहे वो चाइना हो या यूएस हो, ये सारे इक्विपमेंट्स अपने खुद ही बनाते हैं। इनके पास खुद की टेक्नोलॉजी है, खुद के लेथ मशीन है, सीएनसी मशीन्स हैं, जहाँ पे ये अपनी रैक्स, बेंचेस, अपनी स्ट्रेंथ स्टेशन खुद ही मैन्युफैक्चर करते हैं और खुद ही बेचते हैं जिम वालों को। तो यहाँ पे जिस जिम वाले का बजट छोटा होता है, पाँच या दस लाख रुपए का ही उनका बजट है, उसे इतने ही बजट के अंदर अपनी सारी मशीन्स लगानी है, treadmills लगानी है, डंबल्स चाहिए, प्लेट्स चाहिए, वो इन मैन्युफैक्चरर के पास जाता है कि भैया मुझे आठ लाख रुपए है मेरे पास, आठ लाख रुपए के अंदर मेरे को पूरा जिम लगा के दे दो। अब जिसका बजट आठ लाख रुपए दस लाख रुपए है वो डेढ़ दो लाख रुपए की ट्रेडमिल तो अफोर्ड कर नहीं सकता, तो वो ट्रेडमिल भी इनसे ही बाय करता है जो कि मैनुअल हो सकती हैं, या फिर पचास या सत्तर हज़ार रुपये की ट्रेडमिल ये एक दे देते हैं, उसे साइकिल दे देते हैं और उनका ऐसे gym setup हो जाता है। अब ये जो जिम ओनर है ये सेकंड कैटेगरी के इक्विपमेंट ब्रांड के पास तो नहीं जा सकता, फर्स्ट कैटेगरी के पास तो जा ही नहीं सोचता, सोच ही नहीं सकता, तो ये फोर्थ कैटेगरी के इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर के पास जाता है जो कि आपको हर जगह मिल जाएंगे। ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी की स्टील यूज़ करते हैं, इंडियन मेड हैं। अब इनकी वही बात है जो हम कहते हैं ना कहावत में, घर की मुर्गी दाल बराबर।
तो यहाँ पे हम इंडियन मैन्युफैक्चरर्स को थोड़ा लो समझते हैं और यूएस मैन्युफैक्चरिंग ब्रांड्स को हम ज़्यादा अपर समझते हैं कि हमने समझा है कि यार इंपोर्टेड है तो वो अच्छे ही रहेंगे और इंडियन मेड है तो भाई इसको कौन ही खरीद रहा है। ये हमने अपनी सोच बना रखी है। हो सकता है कि इन लोगों ने अभी वो मार्केटिंग ना करी हो या फिर बड़े बड़े चेहरों को ना लेकर आए हों जिस वजह से हमारा ट्रस्ट इनके ऊपर बन जाए। तो ये पूरी कहानी रहती है। अब जिम वालों को जितने भी मशीन्स चाहिए, जितने भी वेट चाहिए, वो इस हिसाब से कोटेशन ले लेते हैं फोर्थ कैटेगरी के ब्रांड्स के साथ। सो गाइज ये थी आज की वीडियो जिसके अंदर मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी अबाउट the gym brands. अगर आपका एक सेट बजट है और आपको अपना खुद का gym setup करना है तो आप किस कैटेगरी के Gym brands की तरफ जा सकते हो। अगर आपका बजट छोटा है तो ऑब्वियसली कैटेगरी फोर ही ज़्यादा अच्छा सेंस बनाती है, बट अगर आपका बजट थोड़ा सा हायर है तो आप कैटेगरी थ्री पे जाइए जहाँ पे आपको अच्छे ब्रांड्स मिल जाएंगे। वो ओ ई एम से मंगवाते हैं अपने सारे इक्विपमेंट्स। और मुझे पता है ये जो मेरी रैक है एस एफ एल टेक की, ये बाहर से आई हुई है। ये जो बाबल्स रखे हुए हैं मेरे वो भी सारे ओ ई एम से ही मैन्युफैक्चर्ड है। प्लेट्स है मेरी एस एफ एल टेक की। I know कि ये चाइना मेड है बट फिर भी क्वालिटी काफ़ी आपको अच्छी मिलेगी। और मैं नहीं देखता हूँ कि कैटेगरी टू या कैटेगरी वन पे आपको जाना चाहिए जब तक आपकी जेब के अंदर बहुत ज़्यादा पैसे नहीं है और आपको वो ही यूएस ब्रांड्स चाहिए, तब तक आपको कैटेगरी थर्ड तक आपकी सारी नीड फुलफिल हो जाएगी और ये इक्विपमेंट्स भी काफ़ी ड्यूरेबल रहेंगे। तो ये थी आज की एक मेरी वीडियो, I hope आपको पसंद आई होगी। आगे भी जाके मैं आपको gym setup के ऊपर और इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, तो आगे वीडियोज़ आने वाली हैं, तब तक के लिए सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हम लोग कनेक्टेड रह पाएँ। Bye bye.